बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रिस्पेक्टिव व्यूअर्स, Assalam Alaikum। रिस्पेक्टिव व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में आपके साथ मोस्ट इंपॉर्टेंट धमाकेदार क्वेश्चन गाइस General knowledge के शेयर करने जा रहा हूँ। गाइस कॉपी पेंसिल लें और इन क्वेश्चन को आपने नोट डाउन कर लेना है। गाइस किसी भी जॉब का, किसी भी कॉम्पिटेटिव का एग्जाम का टेस्ट देने जाएंगे ना, तो जीके से रिलेटेड क्वेश्चन लाजमी पेपर में पूछे जाते हैं। तो गाइस उसी पार्ट की तैयारी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ, तो आपने वीडियो को कंप्लीट वॉच करना है। इंशाल्लाह जो भी पेपर में क्वेश्चन होंगे ना जीके से रिलेटेड, वो मेरी ही वीडियो से होंगे। तो गाइस जल्दी से करते हैं वीडियो को स्टार्ट। गाइस पहला क्वेश्चन है आज की वीडियो का, the currency of Turkey is called. तो गाइस ये याद रखिएगा तुर्की की करेंसी का नाम लीरा है। Option B is the right answer. Guys ये आपने दिरहम भी याद रखना है, ये यूएई की करेंसी का नाम है। इसके अलावा ये पेसो गाइस ये मैक्सिको की करेंसी का नाम है, और जो रियाल है गाइस ये सऊदी अरेबिया की करेंसी का नाम है। ये आपने याद रखना है फर्दर भी। तो इस राइट आंसर बनता है option B is the right answer. Next guys question है, which country is the largest producer of wheat. तो गाइस इन चार ऑप्शन में से हमने बताना है कौन सा कंट्री है जो सबसे ज़्यादा प्रोड्यूसर है, मीन के जो प्रोड्यूस करता है वीट, गंदम को कहते हैं। तो गाइस याद रखिएगा guys option B China guys largest producer है guys, option B is the right answer. Next guys question है, Dhyan Chand was a legend of. Guys ये most important most repeated question है गाइस, आपने लास्ट में इस क्वेश्चन को नोट डाउन करना है। गाइस ध्यानचंद ये क्या लेजेंड था, मीन के इन चार ऑप्शन में से बताना है। क्रिकेट का लेजेंड था, हॉकी का था, फुटबॉल का था, एथलेटिक्स मीन के एथलीट था। तो गाइस याद रखिएगा ये एक हॉकी का लेजेंड था। तो गाइस ये इंडिया से मीन के इसका तल्लुक था, ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन है, Islamabad is a part of which province. तो गाइस आपने बताना है इन चार ऑप्शन में से इस्लामाबाद किस सूबे का पार्ट है। तो गाइस याद रखिएगा इस्लामाबाद किसी भी सूबे के अंडर नहीं आता, मीन कि ये खुद ही एक कैपिटल टेरिटरी है। तो याद रखिएगा गाइस किसी भी मीन के प्रोविंस में नहीं आता। हाँ जो रावलपिंडी है गाइस वो पंजाब के मीन के, के अंडर आता है, ये आपने याद रखना, लेकिन इस्लामाबाद नहीं आता। राइट आंसर हमारा बनता है option D none of these. Next guys question है, who was the second president of USA. तो गाइस हमने सेकंड प्रेसिडेंट बताना है। तो गाइस आपने याद रखना है John Adams. Guys most important most repeated guys ये क्वेश्चन है। नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन है, which out of the is a Nobel peace prize winner. Guys इन चार ऑप्शन में से हमने बताना है कि किन्होंने मीन कि किसने नोबेल पीस प्राइज जीता था। तो गाइस याद रखिएगा Yasser Arafat, option D is the right answer. Next guys question है, which is the largest area wise airport of the world. तो गाइस दुनिया में सबसे बड़ा मीन के हमने एयरपोर्ट बताना है एरिया वाइज कौन सा है। तो गाइस याद रखिएगा option D King Fahd airport है। गाइस इसका जो पहले नाम था किंग खालिद एयरपोर्ट, लेकिन गाइस अब किंग फाद एयरपोर्ट है। और गाइस ये सऊदी अरेबिया में है, ये भी आपने याद रखना है। और दमाम गाइस सऊदी अरब का इलाका है, वहाँ है ये, आपने ये भी याद रखना है। नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन है, olive branch is symbol of. तो गाइस ये आप याद रखिएगा ये एक टर्म है, ये जीके पार्ट में पूछी जाती है। तो इसका जो मीन के सिंबल है ना गाइस, ये एक पीस के लिए मीन के इस्तेमाल होती है, ये आपने याद रखना है। Option C is the right answer. Next guys, KLM is the main airline of which country.
तो गाइज हमने बताना है इन चार ऑप्शन में से ये KLM एक एयरलाइन का नाम है। तो गाइज याद रखिएगा ये किस कंट्री की है, फ्रांस की। Most important most repeated question है। Option B is the right answer. Next guys question है who discovered the sea route from Europe to India. तो किसने मीन के दरियाफ्त किया था सी रूट मीन के समुद्री रास्ता यूरोप से इंडिया की तरफ? तो गाइज याद रखिएगा वास्को दे गामा ने। Option C is the right answer. ये भी गाइज रिपीट हुआ है क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है द हेडक्वार्टर ऑफ यूनेस्को। तो गाइज हमने बताना है कि हेडक्वार्टर यूनेस्को का कहाँ है, लेकिन गाइज आपने सबसे पहले यूनेस्को का एब्रीवेशन भी याद रखना है, क्योंकि मैंने पास पेपर में चेक किया है कि जैसा ये यूनेस्को में मीन के आ जाता है ना, ये ई पार्ट मीन के ई, इससे ई ऑप्शन दिए हुए थे कि ई का क्या एब्रीवेशन बनता है। तो गाइज आपने तमाम इसके एब्रीवेशन को याद रखना है, United Nations Educational Scientific and Cultural Organization. तो गाइस आपने पूरा एब्रीवेशन भी याद रखना है, ठीक है। और इसके अलावा गाइस आपने ये भी याद रखना है ये कब बना था। तो गाइस ये भी आपने याद रखना है 16 नवंबर 1945 को मीन के ये एस्टेब्लिश किया गया था। गाइस करंटली इसके कितने मेंबर हैं आपने ये भी याद रखना है, 195 मेंबर्स हैं गाइस, ठीक हो गया। तो गाइस इसका जो हेडक्वार्टर है आपने याद रखना है, ऑप्शन हमारा बनता है ऑप्शन बी, पेरिस में इसका हेडक्वार्टर है। Option B is the right answer. Next guys question है NPT stands for. Guys NPT का हमने एब्रीवेशन बताना है। गाइस आपने याद रखना है नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी, इसका राइट आंसर बनता है। गाइस अगर इन चार ऑप्शन में से किसी में भी न्यूक्लियर दिया होता ना तो गाइस आपने वो ही मीन के ऑप्शन सेलेक्ट करना है, ठीक है। लेकिन इन ऑप्शन में नहीं दिया हुआ तो आपने ये याद रखना है। नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन है who was the first secretary general of OIC। तो गाइस OIC का हमने फर्स्ट सेक्रेटरी बताना है कि कौन था। तो गाइस याद रखिएगा Tunku Abdul Rahman. Option B is the right answer. Next question है which country exercised veto power the most in the secretary council of the UNO। तो गाइज आपने याद रखना है मीन कि जिसकी मोस्ट एक्सरसाइज वीटो पावर है ना, तो गाइज वो है यूएसए की, United State of America. Option B is the right answer. Guys ये आपने यूएनओ का एब्रीवेशन भी याद रखना है, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन। तो गाइज ये भी याद रखना है ये कब एस्टेब्लिश की गई थी, ये भी 1945 में गाइज ये एस्टेब्लिश की गई थी, ठीक हो गया। नेक्स्ट गाइस हमारा क्वेश्चन है which is the most popular city in the world. तो गाइज ये याद रखिएगा Tokyo is the most popular city in the world है, और गाइज ये जापान में है, ये भी आपने याद रखना है। गाइज नेक्स्ट स्लाइड में जाने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरी वीडियो से नॉलेज मिल रहा है तो गाइज आपने वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट सेक्शन में लाजमी अच्छा सा फीडबैक आपने देना। गाइज आप लोगों को पता है ये तमाम स्लाइड्स में क्वेश्चन सेपरेट सेपरेट बनाना ये कितना ज़्यादा डिफिकल्ट काम होता है। गाइज इससे भी ज़्यादा जो डिफिकल्ट काम होता है गाइज वो एक्यूरेट आप लोगों के साथ आंसर शेयर करना, सेपरेट सेपरेट गूगल पर जाने के बाद वेरीफाई करने के बाद मीन के जो मैं आप लोगों के साथ जो हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट आंसर होती है ना वो गाइज शेयर करता हूँ। तो गाइज सच में ये डिफिकल्ट काम होता है, लेकिन जब आप अच्छा सा कमेंट करते हैं तो गाइज तमाम थकावट दूर हो जाती है वो कमेंट पढ़ने के बाद, क्योंकि गाइज नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन मिलती है। तो लाजमी गाइज कमेंट सेक्शन में अच्छा सा फीडबैक दे दिए करें। बाकी गाइज मुझे कोई इससे गर्ज नहीं, मेरी वीडियो पे 200 व्यूज़ आए, 300 आए, 500 आए, 1000 आए। गाइज मेरा यही ऑब्जेक्टिव होता है कि अगर एक सब्सक्राइबर का भी मेरी वीडियो से भला हो गया, मीन कि उससे उसकी अच्छे से तैयारी हो गई और वो रिटन टेस्ट में क्वालिफाई कर लेता है इंटरव्यू के लिए, तो गाइज इससे बढ़ के मुझे और कोई खुशी नहीं मिलेगी। तो गाइज मैं दुआ करता हूँ कि जो जो कैंडिडेट्स हार्ड वर्क कर रहे हैं अल्लाह पाक सब कैंडिडेट्स को कामयाब फरमाए।
नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन है the largest planet in the solar system. तो गाइस जुपिटर हमारा लार्जेस्ट प्लेनेट है। मोस्ट मीन के बेसिक सा क्वेश्चन है, आपको पता ही होगा। तो option B is the right answer. Next guys Warsaw is the capital of. तो गाइस ये याद रखिएगा ये पोलैंड का कैपिटल है Warsaw. Option D is the right answer. <clears throat> Sorry. Next guys Shashi Tharoor is the latest biographer of. तो गाइस ये नेहरू का बायोग्राफर था, तो आपने ये याद रखना है Shashi Tharoor. Option A is the right answer. Next guys per capital water availability in Pakistan is. तो गाइस ये डिक्रीज हो रहा है, ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन है हमारा the scientist have estimated the age of the universe as. तो गाइस ये आपने याद रखना है थर्टीन बिलियंस ईयर अगो। गाइस अगर पॉइंट में इधर मीन के बात हो रही होती है ऑप्शन में तो आपने याद रखना है thirteen point eight billion years ago, ठीक है, तो आपने ये याद रखना है। Next guys which is the deepest ocean of the world. तो guys Pacific is the deepest ocean of the world है गाइस, ये आपने याद रखना है। Next guys who presented the theory of evolution. तो गाइस ये याद रखिएगा चार्ल्स डार्विन ने मिनके प्रेजेंट की थी theory of evolution. Option B is the right answer, ये भी रिपीट हुआ है पास पेपर में। Next guys industrial revolution started with the invention of. तो गाइस ये याद रखिएगा स्टीम इंजन की मीन के इन्वेंशन से। Option B is the right answer. Next guys the capital of Belgium is. तो गाइस ये याद रखिएगा बेल्जियम का जो कैपिटल होता है Brussels. Option A is the right answer. Next guys question है इंटरपोल इज द. गाइस हमने बताना इंटरपोल क्या है। तो गाइस ये एक इंटरनेशनल क्रिमिनल पुलिस है। Option B is the right answer. Most important guys ये क्वेश्चन है। नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन है which river is most often mention in the Bible. तो गाइस बाइबल आप लोगों को पता है ये एक मीन की किताब का नाम है। तो गाइस उस किताब में किस दरिया का मीन के जिक्र आया है ज़्यादा बार? तो गाइस ये याद रखिएगा वो है Jordan. Option B is the right answer. Next guys question है Burj Al Khalifa dash the tallest standing structure at present is located at. तो गाइज ये तो आप लोगों को पता ही होगा दुबई में है। बेसिक सा क्वेश्चन है लेकिन पास पेपर में रिपीट हुआ है। Next guys who invented dynamite. तो गाइज याद रखिएगा dynamite doctor Alfred B Nobel ने इन्वेंट किया था, दरियाफ्त किया था। Option A is the right answer. Next guys fungus is the Latin word which means. तो गाइज फंगस का क्या मतलब है? आपने गाइज ये याद रखना है mushrooms. Option C is the right answer. ये भी आपने याद रखना है ये कौन सा वर्ड है, Latin word. Next guys dermatology is a branch of medical science which deal with. तो गाइज ये आपने याद रखना है सबसे पहले डर्मेटोलॉजी किसकी ब्रांच है, मेडिकल साइंस की, ठीक है। इसमें किस चीज़ को डील किया जाता है गाइज, ये एक स्किन डिजीज़ में इसको डील किया जाता है। Option B is the right answer, ये आपने याद रखना है।
Next guys, my life a fragment is a book written by, तो गाइस किसने मीन के ये बुक रिटर्न की थी? तो आपने गाइस ये याद रखना है मौलाना मोहम्मद अली जौहर ने। Option D is the right answer. Next guys question है Pravda is the most important newspaper of which country. तो गाइज ये याद रखिएगा ये प्रवडा किस मीन के मुल्क का न्यूज़पेपर है मीन के, तो गाइज याद रखना है रशिया का। Option D is the right answer. Next guys, which of the following is not an official language of the UNO. तो गाइज इनमें से कौन सी मीन की ऑफिशियल लैंग्वेज नहीं है? तो गाइज ये आपने याद रखना है इन चार ऑप्शन में से जापानीज़ नहीं है, बाकी इंग्लिश भी है, फ्रेंच भी है, चाइनीज़ भी है, ठीक है, अरबिक भी है, जो साथ है ना वो भी आपने नाम याद रखने हैं। नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन है which is the biggest forex earner of the Pakistan out of the following. तो गाइस कॉटन मीन के ये बिगेस्ट फॉरेनर अर्नर है पाकिस्तान का, ये आपने याद रखना है। Option is the right answer. Next guys, Pakistan national flower is, guys basic सा क्वेश्चन है लेकिन ये पूछा गया है क्योंकि गाइस पेपर में बेसिक क्वेश्चन में भी ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो बंदे मीन के एक्सपेक्ट ही नहीं होता लेकिन वो पूछे जाती हैं। तो गाइस आपने याद रखना है जासमीन। इसी तरह पाकिस्तान का जो नेशनल एनिमल है, पाकिस्तान का नेशनल बर्ड है, ऐसे क्वेश्चन पेपर में रिपीट होते होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन है Pakistan won the cricket world cup in, तो गाइस उन्नीस सौ बानवे में, ये आप लोगों को पता होगा। Option C is the right answer. Next guys question है who build the Rohtas fort near Jhelum. तो गाइस रोहतास जो फोर्ट था वो किसने मीन का तमीर किया था, जो झेलम के करीब है, ये भी आपने याद रखना है। तो गाइस शेरशाह सूरी ने मीन के इसे तमीर किया था, आपने याद रखना है। Next guys, from which country Pakistan purchase Gwadar. तो गाइस किस कंट्री से पाकिस्तान ने ग्वादर को परचेज किया था, खरीदा था? तो आपने याद रखना है ओमान से। मोस्ट इंपॉर्टेंट गाइस ये क्वेश्चन है जीके का। Next guys, Chaudhry Rahmat Ali published his pamphlet now or never in. तो गाइस चौधरी रहमत अली ने अपना जो पम्फलेट मीन के पब्लिश किया था अभी नहीं तो कभी नहीं, तो गाइस याद रखिएगा 1933 में। Option B is the right answer. Next question है the length of Indo Pak border is. तो गाइस इसका जो राइट आंसर बनता है 2300 किलोमीटर, ये आपने याद रखना है। गाइस कुछ मीन के मैंने आप लोगों को पता है कि मैं गूगल से जो एग्जैक्ट आंसर होते हैं ना वही मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। तो गाइस मैंने वहाँ मीन के 2100 भी पढ़ा हुआ है, तो अगर गाइस ऑप्शन में 2100 हो तो गाइस फिर आपने 2100 को सिलेक्ट करना है, लेकिन गाइस 2300 और 2100 में थोड़ा सा मीन के इधर कन्फ्यूजन आती है, तो अगर 2100 2300 में से एक होगा जो होगा गाइस वो आपने सेलेक्ट कर लेना है। नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन है which country is the largest producer of natural gas. तो गाइस इन चार ऑप्शन में से हमने बताना है कि कौन सा कंट्री है जो सबसे ज़्यादा मीन के प्रोड्यूस करता है नेचुरल गैस को। तो गाइस याद रखिएगा यूएस, यू मीन के United State of America. Next guys, Kohe Murad is the sacred place of. तो गाइस ये एक कोहे मुराद एक मज़ार है, ठीक है, और ये तुरबत के मुकाम पर है। तुरबत गाइस बलोचिस्तान प्रोविंस में आता है, ये भी आपने याद रखना है। तो गाइस ये एक जिक्री मीन के प्लेस है, उसका मीन के नाम है। Option A is the right answer. आपने ये भी याद रखना है ये कहाँ है, बलूचिस्तान में, और बलूचिस्तान में कहाँ है, तुरबत के मुकाम पर। नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन है Black Lives Matter movement initiated from which country. तो गाइस किस कहाँ से आगाज़ हुआ था ब्लैक लीव्स मैटर का? तो आपने गाइस याद रखना है यूएस से।
से। Option B is the right answer. Next question है when US strikes in Afghanistan. तो कब गाइस मीन के अमेरिका ने स्ट्राइक किया था अफगानिस्तान में? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट गाइस क्वेश्चन है जीके से रिलेटेड। तो आपने गाइस ये याद रखना है सात अक्टूबर दो हज़ार एक में। Next guys when state of Kalat accede to Pakistan. तो गाइस स्टेट ऑफ कलात ने कब मीन के एक्सीड किया था, एतराफ़ किया था, तस्लीम किया था पाकिस्तान को? तो आपने गाइस ये याद रखना है उन्नीस सौ अड़तालीस में। Next guys president is elected by. तो गाइस ये नेशनल असेंबली से भी मीन के इलेक्ट, सेनेट से भी, प्रोविंशियल असेंबली से भी। तो आपने याद रखना है इन तमाम ऑप्शन को, तीनों को, all of the above. Next guys question है I B R D is another name of. Guys सबसे पहले तो आपने इसका एब्रीवेशन भी याद रखना है क्योंकि एब्रीवेशन से भी लाजमी मीन के पूछा जाता है। तो गाइस इसका एब्रीवेशन बनता है International Bank for Reconstruction and Development, ठीक है। तो गाइस ये किसका मीन के अनदर नेम है? तो आपने याद, याद रखना है वर्ल्ड बैंक का। तो गाइज आपने ये भी याद रखना है इसमें कंट्री कितने मेंबर हैं, वन एटी नाइन मेंबर्स हैं गाइज जिन्होंने साइन किया हुआ है। Option B is the right answer. Next guys question है kyat is the currency of. तो गाइज ये याद रखिएगा ये म्यांमार की करेंसी का नाम है। मोस्ट इंपॉर्टेंट गाइज ये क्वेश्चन है। Next guys Adams Peak is located in. तो गाइज ये श्रीलंका में है, आपने गाइज ये याद रखना है। आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है the Andes is the longest mountain range is. तो गाइज आपने याद रखना है ये साउथ अमेरिका की लॉन्गेस्ट माउंटेन रेंज है। आपने ये भी याद रखना है एंडीज, और साउथ अमेरिका की सबसे बड़ी मीन की कौन सी है, लंबी एंडीज। तो किस में है, साउथ अमेरिका में, ये आपने याद रखना है। तो गाइज़ ये थे मोस्ट इंपॉर्टेंट general knowledge के Mcqs जो मैंने आपके साथ शेयर किया है। गाइज़ अगर आपको मेरी वीडियो से थोड़ा बहुत भी नॉलेज मिला है तो अपने वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और अपना कमेंट सेक्शन में लाजमी फीडबैक देना कि आपको वीडियो कैसी लगी। तो गाइज़ आखिर पर यही कि अल्लाह पाक आपको आपके हर नेक मकसद में कामयाब फरमाए, अल्लाह पाक हम सब पर अपनी रहमत का नज़ूल फरमाए। Thank you for watching, take care, अल्लाह हाफिज़।